हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका GKToday के प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम आरजू कक्कड़ है और इस सेशन में मैं आपके साथ जो ramsar sites न्यूज़ में रही हैं उनको कवर करूंगी। तो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैंने कहा भी था कि इस टॉपिक के साथ हम ज़रूर एक वीडियो लेकर आएंगे, तो ये है वो सेशन आपके लिए। लेकिन एज यूजुअल शुरू करने से पहले एक बार देखते हैं कि किस तरीके के क्वेश्चंस आपने देखे हों प्रीवियस ईयर में, तो कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला एक क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा होगा, ये 2018 में पूछा गया था SSC junior engineer civil exam के अंदर। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है कि mission of Ramsar convention is to conserve. Basic सा क्वेश्चन है कि मतलब ये किस लिए है, वेटलैंड कंजर्वेशन के लिए, रिवर्स, ओशंस, डेजर्ट। तो बहुत ही सिंपल था, I think सबको मालूम है ये कन्वेंशन जो है वो वेटलैंड कंजर्वेशन की बात करता है, ठीक है। तो ऑप्शन वन जो है इसका करेक्ट आंसर है। फिर एक क्वेश्चन देखो 2017 में SSC, CAPF, ASI, Delhi police SI में पूछा गया था कि ramsar convention का एम क्या है, what was the main aim of Ramsar convention. फिर बात घूम फिर के वहीं आ जाती है कि ये मिशन जो है वो wetlands की कंजर्वेशन की बात करता है। क्वेश्चन वही है, सेंस वही है, बस उसकी वर्डिंग्स चेंज कर रखी हैं, बस उसको बदल दिया है, मॉडिफाई कर दिया है, लेकिन बात वही पूछ रहे हैं घुमा फिरा के। तो तब भी conservation of wetland is the right answer, that is option one, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन 2019 में पूछा गया SSC MTS exam के अंदर कि Ramsar convention is the intergovernmental treaty that provides the framework for the conservation of. वही क्वेश्चन है, वही लाइन है, मतलब वही मतलब है, और ऑप्शन क्या होगा इसका, ये किसकी कंजर्वेशन के लिए, ये वेटलैंड की कंजर्वेशन के लिए। अगर आप ये बोल रहे हो कि मैम लेक्स पे कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं आया, चाहे वो लोनार लेक हो, chilika lake हो या कोई भी एक्सेट्रा एज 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 मतलब लेक ओरिएंटेड क्वेश्चंस, वो भी पूछे गए थे प्रीवियस ईयर में। लेकिन जब हम लेक्स का मैं सेशन लूँगी अलग से, जो लेक्स न्यूज़ में रही हैं, तो उसको वहाँ कवर कर लेंगे, क्योंकि कुछ ऐसा होता है ना कि वो ऑलरेडी ramsar site हैं ही सही, तो इनडायरेक्टली वो वहाँ पर भी कवर हो जाएंगे, आपके लिए एक रिवीजन भी हो जाएगी। मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वैसे लेक्स के अंदर लूँगी, लेक ओरिएंटेड हो जाएंगे वो। डन है। तो यहाँ पर आपको एक आइडिया लग गया है। तो अब चलते हैं करंट ओरिएंटेड, जो करंट अफेयर्स में आपने ramsar sites न्यूज़ में देखी होंगी, तो उससे एसोसिएटेड कुछ क्वेश्चंस हैं। पहला क्वेश्चन आपने देख लिया है, Ramsar convention is named after a city in, तो जल्दी से इसका आंसर बता दो। बहुत ही इजी क्वेश्चन है कि ramsar convention जो नेम आया है ramsar, ये नेम आया है आफ्टर अ सिटी, वो कहाँ पर है, इजिप्ट में, ईरान में, मंगोलिया या फिर इंडिया। तो the right answer of this question is Iran, option B.
तो बेसिकली अगर मैं बात करूँ आपके साथ ramsar site, ramsar convention की, तो ये कन्वेंशन है जो कि एक इंटरनेशनल ट्रीटी जो बात करती है wetlands के जुडिशियस यूज़ की। ठीक है, जब मैंने बर्ड सेंचुरी वाला पहली वीडियो ली थी, आप जाकर उसमें देख सकते हैं, तब भी मैंने आपसे वेटलैंड के बारे में बताया था आपको कि वेटलैंड क्या है। ठीक है, तो मैं उसमें डीप में नहीं जाऊंगी। तो ramsar sites बेसिकली क्या होता है कि जब आप किसी वेटलैंड को ऐड कर देते हो ramsar convention लिस्ट के अंदर, देखो बात ये है ना कि ये एक इंटरनेशनल ट्रीटी है, ये ट्रीटी है कि अपने को wetlands को कंजर्व करना है क्योंकि उनकी एक इंपॉर्टेंस है, उनकी एक वैल्यू है, लेकिन due to several causes obviously हम लोग नहीं देख पा रहे हैं, बायोडाइवर्सिटी लॉस हो रहा है, तो इसीलिए ये कन्वेंशन आया। एंड ये नेम कन्वेंशन का ramsar convention आया क्योंकि ये जो ट्रीटी है ये साइन करी गई थी सेकेंड ऑफ फेब्रवरी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये डेट, 1971 में ramsar. तो वो जो जगह है it is an Iranian city, तो इसीलिए Iran is the right answer. इस कन्वेंशन को बोला जाता है convention on wetlands, Ramsar convention. तो उसके बाद जो भी पार्टी, जो भी कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी होगी वो एटलीस्ट एक वेटलैंड साइट जो होगी उसको इंक्लूड करेगी in the list of wetlands of international importance. तो जब आप किसी भी साइट को उस कन्वेंशन में, उस वेटलैंड में, उस लिस्ट में basically Ramsar site as a designate कर रहे हो, तो वहाँ की गवर्नमेंट के लिए या आप बोल सकते हो ये एक अ, कमिटमेंट हो जाती है कि उसको अब आपको नेसेसरी स्टेप्स लेने हैं सो एज टू इंश्योर कि उस वेटलैंड की जो इकोलॉजिकल करेक्टर है वो बरकरार रहे, वो मेंटेन रहे। ठीक है, तो ये एक लिस्ट बन जाती है और जो साइट्स होती हैं फिर हम उनको ramsar sites बोलते हैं। तो अभी इससे एसोसिएटेड ramsar site से क्वेश्चन भी देखो, चलो यही आ गया कि इंडिया में लार्जेस्ट ramsar site कौन सी है या कहाँ पर है। Which is the largest Ramsar site in India? India में जो लार्जेस्ट ramsar site है वो है रेणु सुंदर, हाँ सॉरी सुंदरबन वेटलैंड, ऑप्शन ए। तो सुंदरबन वेटलैंड जो है मैप में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जहाँ पर तीन रिवर्स का कॉन्फ्लुएंस होता है, एक डेल्टा बनता है वेस्ट बंगाल के पास, इधर बांग्लादेश जहाँ पर मैनग्रोव्स बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं, ठीक है, जहाँ पर टाइगर्स बहुत देखने को मिलते हैं, तो ये है सुंदरबन डेल्टा, सुंदरबन वेटलैंड बोल सकते हो आप इसको। और ये इंडिया में लार्जेस्ट ramsar site है, ये बनी है बेसिकली डेल्टा, अगर आपने रिवर्स के बारे में पढ़ा हो, रिवर्स भी मैं लूँगी जो रिवर्स न्यूज़ में है, तो बेसिकली ये बना, it was form by the confluence of rivers Brahmaputra, Padma and मेघना इन बे ऑफ बंगाल। तो ये जो इंडियन सुंदरबन है बेसिकली ये होस्ट करता है you can say around 60% of the mangrove forest and has 90% of the Indian mangrove species. तो यहाँ पर बेसिकली uh, अगर मैं बात करूँ तो it spans from the Baleshwar river in Bangladesh to Hooghly river in West Bengal. तो ये अगर आप ये मैप में देखेंगे यहाँ पर, तो वो यहाँ रिवर, जब मैं रिवर कवर करूँगी तो वो सेशन होगा। तो बेसिकली जो एरिया बेसिकली स्पैन करता है तो वो रिवर्स के उस पॉइंट ऑफ व्यू से बताया गया है, ठीक है।
As I told you कि ये बेसिकली एक हैबिटेट है जो कि सपोर्ट करता है लार्जेस्ट पॉपुलेशन ऑफ टाइगर्स। तो Sundarban tiger reserve is situated within this Ramsar site. सबने सुना ही होगा, मैप में भी देख लिया अब आपने। ये क्वेश्चन तो अभी हमने अभी डिस्कस किया है कि when was Ramsar convention signed, अभी just few minutes ago. Ramsar convention कौन से साल में साइन किया था? 1971 के अंदर। तो ऑप्शन बी जो है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है smallest Ramsar site in India. Largest पूछ ली है, अब पूछ रहे हैं स्मॉलेस्ट ramsar site इंडिया के अंदर कहाँ पर सिचुएटेड है, कौन सी है नहीं पूछा है, कहाँ पर है, कहाँ है? नागालैंड में है? नहीं। मणिपुर में? नो। हिमाचल प्रदेश? यस। हरियाणा में तो नहीं है, हिमाचल प्रदेश में ही है। तो option C is the correct answer. और जो वो ramsar site है जो कि स्मॉलेस्ट है, हिमाचल प्रदेश में है, वो है रेणुका वेटलैंड, रेणुका लेक जो कि हिमाचल प्रदेश में ये है। उसके ऊपर ही जस्ट देखोगे तो चंद्रताल वेटलैंड भी है। तो ये रेणुका वेटलैंड, रेणुका लेक हिमाचल प्रदेश में है और स्मॉलेस्ट वेटलैंड है। इसको रिकॉग्नाइज किया गया था एज अ वेटलैंड कौन से साल में? 2005 में। तो हिमाचल प्रदेश की गवर्नमेंट ने इसको as a wild life sanctuary भी डिक्लेयर किया, ठीक है। तो 2005 जो ईयर है वो याद में रखना कहाँ पर है और उसके जस्ट अबव अबव कौन सी है, तो वो दैट इज चंद्रताल वेटलैंड। अच्छा, अब पूछा है which South Asian country has the largest number of Ramsar sites, मतलब इनमें से वो कौन सी साउथ एशियन कंट्री है जहां पर largest number of Ramsar sites हैं? इंडिया, भूटान, मालदीव्स या नेपाल? तो the right answer of this question is हमारा प्यारा भारत, इंडिया। अगर मैं बात करूं इंडिया की तो इंडिया में largest number of Ramsar sites हैं इन साउथ एशिया, और अभी हमने 11 मोर wetlands को ऐड किया to the Ramsar site, total हो गई 75 ramsar sites. ओके, और बेसिकली 75 ramsar sites हो गई 75 ईयर ऑफ इंडिपेंडेंस, ठीक है। तो जो 11 साइट्स ऐड करी हैं, चार हैं तमिलनाडु से, तीन उड़ीसा से हैं, दो जम्मू एंड कश्मीर से और एक मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र से। मैप में ज़रूर देखना, मैं आपको एक लिस्ट अभी दे दूंगी फॉर your रेफरेंस कि कौन कौन सी हैं और कौन कौन से जो यहाँ पे स्टेट्स बता रखे हैं कहाँ कहाँ से कौन कौन सी हैं, बट आप उसको ज़रूर मैप में देखना। तो डेफिनेटली मोर wetlands, अब जब ramsar site में आप उसको डेजिग्नेट करोगे एज अ ramsar site तो you will ensure कि एक फोकस हो जाता है। जब मैं किसी जगह को एलिफेंट रिजर्व की तरह डिनोट कर रही हूँ तो आपकी अटेंशन हो जाती है कि आपको प्रोटेक्ट करना है, प्रिजर्व करके रखना है, कीपिंग इन माइंड वो आप चल एलिफेंट हो गया या प्रोजेक्ट एलिफेंट को ध्यान में रखोगे, प्रोजेक्ट टाइगर को ध्यान में रखा, तो ऐसे ही जब मैं किसी को वेटलैंड एज अ डेजिग्नेट करके as a Ramsar site designate करते हैं तो ऑब्वियसली वेटलैंड इकोसिस्टम को आप प्रिजर्व करोगे, आप एक्स्ट्रा एफर्ट्स लोगे, मोर अटेंटिव हो जाते हैं हम, है ना।
वही बात है, जब मैं बोल दूं कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये तो एग्जाम में पूछा ही पूछा जाएगा, तो आप मोर अटेंटिव हो जाओगे, चाहे वही कंटेंट हो, बस वो लाइन सुनने से हम एक्स्ट्रा कॉशियस हो जाते हैं, हम एक्स्ट्रा अटेंटिव हो जाते हैं। और वो श्योर शॉट कब होते हैं हम, जब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखते हैं, ठीक है। तो ये कुछ wetlands हैं, हीरो हीराकुंड रिजर्वायर हो गया और यशवंत सागर मध्य प्रदेश के अंदर, ठीक है। तो टोटल इलेवन wetlands हैं, टोटल इलेवन ही है यहाँ पर, जैसे हमने बात करी थी, तीन उड़ीसा से, एक मध्य प्रदेश से, चार तमिलनाडु से, एक महाराष्ट्र से और दो जम्मू एंड कश्मीर से। आप इनको मैप में ज़रूर लोकेट करना और इनके बारे में ज़रूर पढ़ना, एटलीस्ट नाम और कौन सी किस स्टेट से है वो आपको मालूम होना चाहिए, इंपॉर्टेंट हो जाता है। Okay then next question is which is the brand ambassador of Chilika lake, the oldest Ramsar site in India? Oldest Ramsar site है इंडिया में chilika lake, आपसे पूछा गया है इनमें से वो कौन है, that is the brand ambassador of Chilika lake. वो है इरावती डॉल्फिन? नहीं, वो है fishing cat. Option B is the correct answer of this question. ये लो फोटो देख लो, आईयूसीएन स्टेटस और साइट्स में शेड्यूल वन है, शेड्यूल टू में है, Indian wild life protection act में, ये सब तो तीन इंपॉर्टेंट बेसिक चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो fishing cat was declared as the brand ambassador of Chilika lake. Chilika lake कहाँ पर है, ये आज कमेंट सेक्शन में मेरे पास आंसर आ जाने चाहिए, बहुत टाइम से कोई क्वेश्चन भी नहीं पूछा है, तो ये क्वेश्चन I would expect कि सभी आंसर देंगे। chilika lake कहाँ है, which is the largest brackish water lagoon, ना जगह का नाम आप बता देना मुझे, मैं देखूंगी कौन कौन आंसर देता है आज, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं आईयूसीएन स्टेटस का फिशिंग कैट का, तो वो है वल्नरेबल, और अगर मैं बात करूं कि साइट्स में तो वो है अपेंडिक्स टू में, और अगर Indian wild life protection act की बात करूं तो शेड्यूल वन में। According to the world's first fishing cat census that was conducted in 2022, there are how many fishing cats in the Ramsar site? In this Ramsar site, there are 176 fishing cat. अगर ब्रांड एम्बेसडर है of Chilika lake fishing cat, तो पता होना चाहिए ना कितनी फिशिंग कैट है, एक जनरल आइडिया तो होना ही चाहिए आपको। वर्ल्ड वेटलैंड डे कौन से दिन होता है, कब ऑब्जर्व किया जाता है, जो कमेमोरेट करता है the adoption of Ramsar convention, तो वर्ल्ड वेटलैंड डे ऑब्जर्व किया जाता है every year on second of February. Option D is the correct answer. तो आप जब हम कोई भी दिन को ऐसे ऑब्जर्व करते हैं तो डेफिनेटली आप उसको लेके अवेयरनेस जो है रेज करना चाहते हो ग्लोबली कि wetlands का क्या इंपॉर्टेंट रोल है वो प्ले करते हैं और कैसे थ्रेट फेस किया जा रहा है, तो इन सब के बारे में हमें और ज़्यादा एक्स्ट्रा कॉशियस हो जाना चाहिए, प्रॉपर और स्टेप्स लेने चाहिए। तो थीम की अगर मैं बात करूं इस साल 2022 की जो थीम थी वो थी wetlands action for people and nature. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ये थीम याद में रखनी है, पूछी जा सकती है। wetlands वो इकोसिस्टम है that are facing the highest rate of decline, loss and degradation, mainly because of rapid human population growth. Population growth भी हो रही है, अनसस्टेनेबल वेज भी हैं हमारे, ठीक है, प्रोडक्शन के, कंजम्पशन के, मतलब हम ऐसे ही आंख बंद करके रिसोर्सेज यूटिलाइज कर रहे हैं विदाउट इंश्योरिंग की फ्यूचर नीड्स भी हैं, ठीक है। क्लाइमेट चेंज हमने देखा है कितना हो रहा है, तो ये, ये, ये जो हमारे रहने का भी तरीका है इसको भी कंट्रोल करना है, सस्टेनेबल वे जो है वो इंश्योर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। And as I said, world wetland day second of February को हम ऑब्जर्व करते हैं to commemorate the adoption of Ramsar convention on second of February 1971, ठीक है। और ये वर्ल्ड वेटलैंड डे किस दिन पहली बार ऑब्जर्व किया गया था, कौन से साल में, वो है 1997। इंपॉर्टेंट है, याद में रख लेना। Okay, which was declared as the world's first Ramsar site in 1974? 1974 में वर्ल्ड की पहली ramsar site जिसे डिक्लेयर किया गया वो कौन सी थी? तो जल्दी से सोच लो, चार ऑप्शंस हैं आपके पास, और अगर आपको लग रहा है ऑप्शन वन कोवर्क पेनिनसुला, तो ये बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही सोचा है आपने। एंड मूविंग ऑन, मैप में अगर आप देखोगे तो ये लोकेशन है ऑस्ट्रेलिया के पास, टीमोर सी अगर आप देख रहे हो, और यहाँ पे एक नेशनल पार्क भी है, तो ये peninsula it is a part of this national park. मैं इस नेशनल पार्क के बारे में बात भी करूंगी, और इसके पास में मेलविले आइलैंड भी है। मतलब ज़रूरी इतना याद नहीं रखना है, बट एटलीस्ट जब आप मैप देख रहे हो तो आसपास की चीज़ें थोड़ी देख लेनी चाहिए। कहने का मतलब ये है, जैसे यहाँ पर सी देख लिया, ये कौन सी जगह है वो देख ली, ठीक है। तो पहली ramsar site है 1974 में इसे डिक्लेयर करी गई, and as I told you ये पार्ट है of Garig Gunak Barlu national park, अभी मैप में भी देख लिया है हमने, ठीक है। And yes, it has permanent fresh water and the brackish also, terrestrial riverine ecosystem है। इतना अपने को डीप में नहीं जाना है, बस एटलीस्ट इतना याद में रख लो कि ये लोकेशन कहाँ पर है, वो भी देख लोगे तो मोर देन इनफ है आपके लिए। लेकिन अगर कोई भी चीज़ इंडिया की है वो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, उसके बारे में थोड़ा एक्स्ट्रा और डीप जाना पड़ता है। Okay, Lonar lake was created by a meteorite that hit the earth during, वो बताना है। लोनार लेक कहाँ है? महाराष्ट्र में है। कहते हैं, मतलब कहा जाता है बाय the रिसर्चर्स कि मीटियोराइट ने जब हिट किया अर्थ सरफेस पे, तो एक क्रेटर बना, ठीक है। क्रेटर मतलब कि क्या होता है, एक गड्ढा होता है, एक मैसिव पिट आप बोल सकते हो, एक बड़ा गड्ढा जो कि बनता है जब अंतरिक्ष से कोई एक ऑब्जेक्ट जो है वो गिरता है आके धरती पर, that is meteorite only. And, uh, तो अगर वो, अ, अर्थ के एटमॉस्फेयर में ही जल जाए तो उसको मीटियोर बोलते हैं। आई होप सबको पता होगा एस्टेरॉइड्स के बारे में, मीटियोर्स के बारे में, मीटियोराइट के बारे में। तो बोला जाता है कि लोनार लेक जो है वो क्रिएट हुई थी बाय अ मीटियोराइट जिसने अर्थ को हिट किया ड्यूरिंग, चार ऑप्शन है आपके पास, तो ऑप्शन सी दिख रहा होगा एक, प्लिस्टोसिन इपॉक। तो Pleistocene epoch, during this Pleistocene epoch Lonar lake was created. And ये एक ramsar site है, मैंने आपको बता ही दिया है, महाराष्ट्र के अंदर है, which lasted from 2.6 million to 11,700 years ago. Crater मैंने आपको बताया, क्रेटर लाइक लेक है ये, मैं अभी फोटो भी दिखा दूंगी आपको। And it was formed some 52,000 years ago, जब ऐसा बोला गया कि एक मीटियोराइट जिसका वेट 2 मिलियन टन्स था वो उसने डेक्कन प्लेटू पे हिट किया और एक क्रेटर फॉर्म हुआ और वहाँ से ये लेक जो है वो हुई। महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने रिसेंटली 369.78 मतलब 369.78 करोड़ जो है वो भी सैंक्शन किए इस लेक को कंजर्व करने के लिए। महाराष्ट्र में भी कहाँ पर, देखो मैप ना इम्पॉर्टेंट है, मैं बहुत बार बोलती हूँ क्योंकि है, मैं कहूँ लोनार लेक, मैं कहूँ रणथंभौर या सरिस्का, आप भी बता दो राजस्थान में, लेकिन राजस्थान में कहाँ है, आप इसको ले जाओ पाकिस्तान के पास बिल्कुल बॉर्डर पे, तो वो भी गलत हो जाएगा। मैं कहूँ लोनार लेक महाराष्ट्र में है और आप कहीं भी मार्क कर दो यहाँ पर बिल्कुल मध्य प्रदेश के बॉर्डर पे या बिल्कुल गोवा के पास मार्क कर दो, तो ना यहाँ है ना यहाँ है, यहाँ है, ठीक है। तो ये, ये होना चाहिए, खुद को भी क्यूरोसिटी होनी चाहिए कि मैं भी मैप में जाकर देखूं, एटलस भी खोलूं, मुझे पता तो हो ये जो हम जिस जगहों की हम बात कर रहे हैं वो आखिर है कहाँ पे, महाराष्ट्र में है, यहाँ, यहाँ तक बात ख़त्म नहीं हो जाती है, आपके अंदर भी वो जिज्ञासा होनी चाहिए, ठीक है। तो जैसे हम बात करें क्रेटर बना, अ, व्हेन मीटियोराइट हिट, तो ये वो इमेज है, आप देख सकते हो। Okay, Sakumo Lagoon, which was recently mentioned in news, is situated in which country? तो कौन सी कंट्री में है ये लगून, रिसेंटली न्यूज में है, ये है Ghana. Option C is the correct answer, ठीक है। तो यहाँ पर आपके जो इम्पोर्टेंट ramsar site से रिलेटेड क्वेश्चंस थे मैंने ले लिए हैं। आई होप आपको ये सेशन अच्छे लग रहे होंगे, ये सीरीज़ अच्छी लग रही है, मुझसे पढ़ना अच्छा लग रहा है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो क्या करते हैं, लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलते हैं। इसी के साथ I Arzoo Kakkar wish everybody a very best of luck. फिर मिलेंगे अगले सेशन में एक अलग टॉपिक के साथ। Till then take care everyone, thank you.